Hello friends, welcome to the UPSC analyser. तो आज हम th December का Indian Express डिस्कस करेंगे। If you are liking this analysis then please like share and subscribe. यहाँ पर फर्स्ट न्यूज़ जो है वो सेक्रीलेज का इशू है, ये हम एडिटोरियल पेज पर डिस्कस करेंगे। हम नेक्स्ट न्यूज़ डिस्कस करते हैं। तो सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ और इंडिया की यहाँ पर मीटिंग हुई है रिगार्डिंग अफगानिस्तान। तो सेम ही कंसर्न्स बताए गए हैं जो कि हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि यहाँ पर अफगानिस्तान में ट्रूली इंक्लूसिव और रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट होनी चाहिए, टेररिज्म के अगेंस्ट फाइट करना है, ड्रग ट्रैफिकिंग के अगेंस्ट फाइट करना है, अनहिंडर्ड ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस प्रोवाइड करनी है टू द अफगानिस्तान, और यहाँ पर विमेन, चिल्ड्रन और माइनॉरिटीज़ के राइट को प्रोटेक्ट करना है। यहाँ पर जो तीन कंट्रीज़ है सेंट्रल एशिया के, तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान, तजाकिस्तान, तो ये बॉर्डर शेयर करते हैं विद अफगानिस्तान, इसीलिए ये तीन कंट्रीज़ और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। जब हम यहाँ पर मीटिंग कर रहे थे रिगार्डिंग अफगानिस्तान, तो उसके साथ ही साथ यहाँ पर जो इस्लामाबाद था वो भी मीटिंग कर रहा था, और यहाँ पर organisation of Islamic cooperation countries को इन्वाइट किया गया था। ये जो सेंट्रल एशियन की कंट्रीज़ हैं ये भी यहाँ पर ओआईसी का पार्ट है, लेकिन इन्होंने इंडिया की मीटिंग अटेंड की रादर देन पाकिस्तान। अब यहाँ पर जो हमने कंसर्न जताए हैं रिगार्डिंग अफगानिस्तान, इसका मतलब ये नहीं कि हम पाकिस्तान जो अफगानिस्तान है उसके इंटरनल अफेयर्स में हम यहाँ पर इंटरफेयर करेंगे। हम बात करते हैं कि पूरी तरीके से sovereignty, unity and territorial integrity and non interference in its internal affairs. तो इंटरनल अफेयर्स में हम यहाँ पर इंटरफेयर नहीं करेंगे, लेकिन कुछ डिमांड्स है जैसे कि यहाँ पर इंक्लूसिव गवर्नमेंट होनी चाहिए, ड्रग ट्रैफिकिंग के अगेंस्ट एक्शन लेने की ज़रूरत है। एक यूएनएससी का रिजोल्यूशन है 2593 जो कि यहाँ पर अफगानिस्तान से रिलेटेड है, जो कि ये बोलता है Afghan territory not be used for sheltering, training, planning और फाइनेंसिंग टेररिस्ट एक्ट। तो टेररिस्ट एक्ट के लिए यहाँ पर अफगान की टेरिटरी नहीं यूज़ होनी चाहिए। बाकी ये वाली बात मैंने आपको बता दी कि इस्लामाबाद ने भी organisation of Islamic cooperation council of foreign ministers यहाँ पर होस्ट किया था अफगानिस्तान की सिचुएशन को डिस्कस करने के लिए। ये सेंट्रल एशियन कंट्रीज भी ओआईसी का पार्ट है, लेकिन बेसिकली इन्होंने इंडिया की मीटिंग को अटेंड किया। तो इससे ये पता चलता है ये जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज है ये इंडिया के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इंडिया भी इनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो रहा है, क्योंकि 2012 के बाद से हमने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देना शुरू कर दी थी to the Central Asian countries. आगे हम चलते हैं। यहाँ पर ये जो मिलाप ऑपरेशन है दिल्ली पुलिस का है, तो बस इतना पता होना चाहिए, बाकी यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे चलते हैं। अब गोवा लिबरेशन आपको पता होना चाहिए, ऑपरेशन विजय के अंदर गोवा को लिबरेट कराया गया था फ्रॉम द पोर्तुगीज रूल। तो prime minister Narendra Modi on Sunday said Goa would have been liberated from Portuguese rule much earlier than 1961। तो ये आपको 1961 ऑपरेशन विजय इतना पता होना चाहिए बस। आगे हम चलते हैं। Most mid day meal cooks paid under rupees two K per month. तो यहाँ पर जो मिड डे मील स्कीम है उसका नाम बदल के यहाँ पर पीएम पोषण कर दिया गया है। अब एक बात ये पता चली, जो मिड डे मील के कुक्स हैं उनको यहाँ पर दो हज़ार रुपये से भी कम मिलता है, लेकिन अगर सदर्न स्टेट्स में देखा जाए तो ज़्यादा मिलता है। जैसे कि यहाँ पर पुडुचेरी में लगभग इक्कीस हज़ार रुपये पर मंथ मिलता है, तमिलनाडु में बारह हज़ार रुपये और केरला में नौ हज़ार रुपये। लेकिन अगर हम नॉर्थ इंडियन स्टेट्स में देखें तो सिर्फ दो हज़ार रुपये मिलता है। यहाँ पर जो कॉस्ट है मिड डे मील वर्कर्स को देने की, वो यहाँ पर शेयर होती है between the centre and the state in sixty to forty ratio. अब आप ये सोच रहे होंगे कि मिनिमम वेजेस एक्ट इनके ऊपर अप्लाई क्यों नहीं हो रहा है। वो इसलिए अप्लाई नहीं हो रहा है क्योंकि उनको सोशल वर्कर्स माना जाता है, ऑनररी वर्कर्स माना जाता है, जिसके चलते इनको यहाँ पर नॉर्मल वर्कर नहीं माना जाता और यहाँ पर मिनिमम वेजेस एक्ट अप्लाई नहीं होता है। तो cooks and helpers are classified as honorary workers who have come forward to render social services, they are not considered workers and consequently the legislation of minimum wages act were not applied on them. और जिसके चलते हम यहाँ पर देख रहे हैं इनको दो हज़ार रुपये से भी कम मिलता है पर मंथ। आगे हम चलते हैं।
अब यहाँ पर बात की गई है कि लॉ स्टूडेंट्स के लिए जो कोर्स है उसमें और ज़्यादा प्रैक्टिकल चीज़ें होनी चाहिए रादर देन थियोरेटिकल। अब बेसिकली ये हर कोर्सेज के लिए एप्लीकेबल होता है, इंजीनियरिंग कोर्सेज के लिए भी इतना ही एप्लीकेबल होता है कि प्रैक्टिकल बेस्ड लर्निंग होनी चाहिए, ना कि थियोरेटिकल। तो this reflects an urgent need to introduce courses which are more practical and allow students to interact with people and their issues at the grass root level. तो यहाँ पर जो हमारे एजुकेशन सिस्टम है वो बहुत ज़्यादा रूट लर्निंग के ऊपर बेस्ड है, तो यहाँ पर कंस्ट्रक्टिव लर्निंग होनी चाहिए और यहाँ पर प्रैक्टिकल बेस्ड एजुकेशन सिस्टम होना चाहिए। आगे हम चलते हैं सेक्रीलेज एंड साइलेंस। अब इस आर्टिकल में यही बताया गया है कि यहाँ पर सेक्रीलेज का इशू हुआ, यहाँ पर दो लोगों को मॉब ने मार दिया, तो इसकी बात तो की गई सारे पॉलिटिशियंस के द्वारा कि यहाँ पर नहीं सेक्रीलेज का इशू नहीं होना चाहिए, बहुत गलत है, लेकिन यहाँ पर जो लिंचिंग हुई उसके ऊपर किसी ने कुछ नहीं बोला है। But the silence on the crime that followed it, the lynching of the alleged culprit at the holiest shrine of the Sikhs is chilling. तो इसके ऊपर कोई कुछ नहीं बोल रहा है क्योंकि लो-, यहाँ पर पॉलिटिशियंस को पता है कि ये बहुत ही इमोटिव इशू है, अगर हम कुछ बोलें तो उसकी वजह से हमारे कहीं वोट्स कम ना हो जाएँ। तो ये बेसिकली बहुत गलत प्रेसिडेंट सेट करता है। लॉ एंड ऑर्डर को हाथ में लेना हमेशा से गलत है और आज भी गलत है, लेकिन अगर उसके ऊपर कोई कुछ नहीं बोलेगा तो जो मॉब है वो और ज़्यादा एम्बोल्डन हो जाएगी और उसके बाद ऐसे हमें इंसिडेंट्स और ज़्यादा देखने को मिलेंगे इन द नियर फ्यूचर। तो यहाँ पर ज़रूरत है सारे पॉलिटिशियंस को across cutting the party lines इस इशू को यहाँ पर कंडेम करने की। तो जैसे यहाँ पर सेक्रिलेज इशू को कंडेम किया गया है उसी ही तरीके से यहाँ पर लिंचिंग को भी कंडेम करने की ज़रूरत है। आगे हम चलते हैं अ वीक बुलवर्क। तो यहाँ पर जो ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी की रिपोर्ट है ऑन डेटा प्रोटेक्शन बिल, तो यहाँ पर बेसिकली ऑथर ने यही बताया कि कैसे वो गवर्नमेंट को यहाँ पर प्रोटेक्ट कर रहा है और यहाँ पर प्राइवेसी ऑफ सिटीजन्स को जो प्रोटेक्ट करना था वो तो कर नहीं रहा है, लेकिन गवर्नमेंट को ऑफकोर्स प्रोटेक्ट कर रहा है। जैसे कि जस्टिस के एस पुट्टास्वामी जजमेंट आपको पता होना चाहिए रिगार्डिंग राइट टू प्राइवेसी है, यहाँ पर बात की गई थी जो राइट टू प्राइवेसी वो एक फंडामेंटल राइट है। तो जस्टिस के एस पुट्टास्वामी जजमेंट जो कि यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है और यहाँ पर फंडामेंटल राइट टू प्राइवेसी की बात की जाती है। There are three clear reasons why the Data Protection Bill 2021 tilts clearly in favor of the central government. तो यहाँ पर इस आर्टिकल में यही बताया गया है जो डेटा प्रोटेक्शन बिल है वो कैसे यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट के फेवर में ज़्यादा है और यहाँ पर जो लोगों का राइट है, राइट टू प्राइवेसी, उसको प्रोटेक्ट नहीं करता है। The first noticeable feature of the Data Protection Bill 2021 remains a questionable design choice by which it evades any provision for surveillance reform. तो सर्विलांस रिफॉर्म को लेकर इसमें कोई भी प्रोविजन नहीं है। Justice B N Srikrishna committee ने इसका पहला ड्राफ्ट तैयार किया था डेटा प्रोटेक्शन बिल का। तो surveillance reform was consciously omitted by the justice B N Srikrishna committee that release the first draft of the personal data protection bill. However even then it stated, यहाँ पर जो बी एन श्रीकृष्णा कमेटी ने पहला ड्राफ्ट बनाया था तो उसने यहाँ पर सर्वेलेंस रिफॉर्म की बात नहीं की गई की थी, लेकिन तब भी उसने बिल में एक प्रोविजन ये तो था, no general law in India today authorises non consensual access to personal data. तो यहाँ पर पर्सनल डेटा को या इंटरसेप्शन किसी की भी डेटा की नहीं कर सकता है विदाउट एनी कंसेंट। तो यहाँ पर कंसेंट लेनी पड़ेगी, बिना कंसेंट के यहाँ पर किसी के ऊपर भी सर्वेलेंस नहीं किया जा सकता, ऐसा प्रोविजन तो था। लेकिन अभी जो आया है डेटा प्रोटेक्शन का जो नया ड्राफ्ट आया, तो quite simply what good is the data protection law if it does not regulate mass surveillance projects. तो यहाँ पर जो इंडियन गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं जैसे कि C C T N S, crime and criminal tracking network and systems, net grid, central monitoring system, तो ये बेसिकली ये लोग लोगों का डेटा ले रहे हैं बिना उनकी कंसेंट के। तो ये बेसिकली उनकी प्राइवेसी को तो वायलेट कर रहे हैं, लेकिन इसके अगेंस्ट कुछ भी एक्शन नहीं लिया जा सकता है। Not only does it fail to improve justice B N Srikrishna draft law, the data protection bill 2021 makes it worse.
तो बेसिकली हमें ये पता चल रहा है कि स्टेट की सिक्योरिटी को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी गई है, तो to ensure the interest and security of the state in its long title, यहाँ पर जो लोगों की प्राइवेसी है उसको यहाँ पर वॉयलेट किया जा रहा है। The second point of concern emerges from the power of the central government to exempt departments from the, uh, application of the data protection bill. तो क्लॉज 35 में ये बात की गई है जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो किसी भी डिपार्टमेंट को इस बिल के प्रोविजन को मानने से मना कर सकती है। तो second point of concern emerges from the power of the central government to exempt department. तो यहाँ पर जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो किसी भी डिपार्टमेंट को एग्जेम्प्ट कर सकती है कि उसको यहाँ पर जो डेटा प्रोटेक्शन लॉ है उसके साथ कंप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर भी सेंट्रल गवर्नमेंट को बहुत ज़्यादा पावर दी जा रही है। जब डेटा प्रोटेक्शन बिल 2018 में इसका पहला ड्राफ्ट रिलीज हुआ था तो ये बात की गई थी कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो किसी भी डिपार्टमेंट को एग्जेम्प्ट कर सकती है but on the conditions of legality, necessity and proportionality. तो यहाँ पर कुछ कंडीशंस लगाई थी, इन कंडीशन के बेसिस पर जो सेंट्रल गवर्नमेंट है किसी भी डिपार्टमेंट को एग्जेम्प्ट कर सकती है, लेकिन अब इन कंडीशंस को भी बेसिकली डाइल्यूट कर दिया गया है। तो to put it another way, the government does not need to establish that the exemption. इसके अलावा गवर्नमेंट को स्टैब्लिश करने की भी जरूरत नहीं है कि उसने डेटा प्रोटेक्शन बिल से इसीलिए एग्जेम्प्ट किया है क्योंकि यहाँ पर लीगैलिटी का इशू था या प्रोपोर्शनलिटी का इशू था। ऐसा अब कुछ भी यहाँ पर प्रूफ करने की जरूरत नहीं है। वो बेसिकली किसी भी डिपार्टमेंट को यहाँ पर एग्जेम्प्ट कर सकते हैं from following this data protection law. There is no doubt that data protection rights may not apply in totality. अब ये तो है कि नेशनल सिक्योरिटी के चलते यहाँ पर डेटा प्रोटेक्शन लॉ को आप टोटलिटी में नहीं अप्लाई कर सकते हो। नेशनल सिक्योरिटी के कंसर्न्स होते हैं तो यहाँ पर डेटा को बिना लोगों की कंसेंट से लेना पड़ता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप इतने ज़्यादा प्रोविजन से सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर दे दो कि वो बेसिकली किसी भी डिपार्टमेंट को यहाँ पर इसके से एग्जेम्प्ट कर सकते हैं। तो however such exceptions being in the nature of an exception to the rule need to be limited and precise. तो यहाँ पर जो आप एग्जेम्पशन दे रहे हो ये बेसिकली लिमिटेड और प्रिसाइज होना चाहिए। इसका मतलब ये नहीं कि आप सारे प्रोविजन से यहाँ पर एग्जेम्पशन दे सकते हो। In contrast in India even the reasons for providing the exemption. अब यहाँ पर पार्लियामेंट में ये तक नहीं आपको बताना है कि आपने क्यों एग्जेम्प्ट, एग्जेम्प्ट किया है किसी भी डिपार्टमेंट को from following this data protection law. तो even the reasons for providing the exemption are not required to be tabled in parliament. The third and final feature of the Data Protection Bill 2021 concerns the Data Protection Authority. अब ये जो डेटा प्रोटेक्शन अथॉरिटी की बात की गई है, अब डेटा प्रोटेक्शन अथॉरिटी में जो मेंबर्स आएँगे तो पहला जब ड्राफ्ट आया था तब इसमें बात की गई थी कि इसमें जुडिशियल मेंबर्स होने चाहिए, chief justice of India chairperson होंगे और उसके बाद बाकी मेंबर्स चूज किए जाएँगे for the data protection authority. लेकिन अब यहाँ पर बात की जा रही है कि इसमें कैबिनेट सेक्रेटरी होंगे, लॉ सेक्रेटरी होंगे, आईटी सेक्रेटरी होंगे। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ पर भी जो एग्जीक्यूटिव है वो इसको डोमिनेट करेगा डेटा प्रोटेक्शन अथॉरिटी की, जो कि पहले बात की गई थी कि पहले इसमें जुडिशियल मेंबर्स डोमिनेट करने वाले थे। तो this does not address the problems that the centre appoints the nominees at its pleasure. तो यहाँ पर जो सेंटर है वो अपने प्लेजर के ऊपर नॉमिनीज को अप्लाई कर रहा है, तो बेसिकली वो तो फिर सेंटर के अंडर काम करने लग जाएँगे। तो further choice extends to the government in picking any one director गवर्नमेंट किसी को भी यहाँ पर नॉमिनेट कर सकता है और यहाँ पर डेटा प्रोटेक्शन अथॉरिटी में उसको यहाँ पर चेयरपर्सन या मेंबर बना सकता है। Under clause 87 the JPC has expanded the power of the central government. इसके अलावा यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट की पावर को और ज़्यादा एक्सटेंड कर दिया गया है। तो authority should be bound by the directions of the central government. ये बोला गया है जो डेटा प्रोटेक्शन अथॉरिटी है वो यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट की डायरेक्शन से बाउंड होगी under all cases and not just on questions of policy. Her case में यहाँ पर जो सेंट्रल गवर्नमेंट के प्लेजर पे ही काम करेगी, सेंट्रल गवर्नमेंट की जो डायरेक्शन है उससे बाउंड होगी। तो इससे ये पता चल रहा है कि यहाँ पर लोगों के राइट्स को नहीं, यहाँ लोगों की प्राइवेसी को नहीं प्रोटेक्ट किया जा रहा है, यहाँ पर basically security of the state को प्रोटेक्ट किया जा रहा है और यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट को ज़्यादा प्रोटेक्ट किया जा रहा है। तो government agencies are treated as a separate privilege class whose operations and activities are always in the public interest. तो अब ये माना जा रहा है इस एक्ट के चलते कि गवर्नमेंट कुछ भी करती है वो हमेशा पब्लिक इंटरेस्ट में ही करती है, इसीलिए इंडिविजुअल प्राइवेसी की जो कंसिडरेशन उसको यहाँ पर सेकेंडरी माना गया है। तो यहाँ पर गवर्नमेंट एजेंसीज को एक पूरी तरीके से एक सेपरेट प्रिविलेज क्लास ही बना दिया गया है। तो I hope आपको ये बात समझ आ गई हो कि इसमें ये बताया गया है जो यहाँ पर डेटा प्रोटेक्शन बिल आ रहा है वो यहाँ पर गवर्नमेंट को पूरी तरीके से प्रोटेक्ट कर रहा है और लोगों का जो राइट है, राइट टू प्राइवेसी, उसको प्रोटेक्ट नहीं कर पा रहा है। यहाँ पर कुछ इंस्टेंसेस बताए गए जैसे कि यहाँ पर जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो किसी भी डिपार्टमेंट को एग्जेम्प्ट कर सकती है from following this data protection law. इसके अलावा जो डेटा प्रोटेक्शन अथॉरिटी के मेंबर्स अपॉइंट होंगे वो सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करेगी on its whims and fancies. जो सेंट्रल मॉनिटरिंग सिस्टम और जो नेट ग्रिड यहाँ पर डेटा कलेक्ट करते हैं वो अभी भी लोगों से बिना उनकी परमिशन के डेटा कलेक्ट करते रहेंगे। तो यहाँ पर हमें ये पता चल रहा है कि अब सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट के लिए कभी-कभी डेटा को इंटरसेप्ट करना ज़रूरी होता है, लेकिन बेसिकली किसी प्रिंसिपल के ऊपर आप यहाँ पर इंटरसेप्ट करोगे ना data, for example legality, proportionality, necessity, इसका मतलब ये नहीं कि आप किसी भी बेसिस के ऊपर किसी का भी डेटा यहाँ पर ट्रैक करने लग जाओगे। तो यहाँ पर अगर लॉ है उसको लेकर अगर आपको यहाँ पर इंटरसेप्ट करना है तो बेसिकली आपको लीगल प्रोसीजर के थ्रू यहाँ पर इंटरसेप्ट करने की ज़रूरत है। आगे चलते हैं हम, ओनली वर्क नो प्ले, इस आर्टिकल में मुझे कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं लगा तो ये हम डिस्कस नहीं करेंगे। How to help the farmer, आपको सब पता है इसके बारे में, पर हम एक बार डिस्कस कर लेते हैं कि एग्रीकल्चर में क्या इश्यूज हैं। तो research tells us the best way to support agriculture, कि एग्रीकल्चर को अगर सपोर्ट करना तो सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि यहाँ पर एग्री रिसर्च एंड डेवलपमेंट में यहाँ पर इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है। मार्केट सिस्टम को बहुत अच्छा बनाना है, जो फार्मर्स उनको यहाँ पर मार्केट से कनेक्ट करने की ज़रूरत है, सप्लाई वैल्यू चेन्स बहुत अच्छी होनी चाहिए। तो ये सबको पता है कि एग्रीकल्चर में रिफॉर्म्स करना है तो ये सारे रिफॉर्म्स करने की ज़रूरत है। रिसर्च एंड डेवलपमेंट को अच्छा बनाना है, मार्केट को बहुत ज़्यादा लिक्रेटिव बनाना और जो फार्मर्स है वो डायरेक्टली यहाँ पर मार्केट से लिंक हो सके, ये सब करने की ज़रूरत है। लेकिन डेमोक्रेटिक सिस्टम में पॉलिसीज़ जो हैं वो हमेशा साइंटिफिक बेसिस के ऊपर काम नहीं करती हैं। Basically they are often influenced by various lobbies. तो डेमोक्रेटिक सिस्टम में यहाँ पर कोई भी पॉलिसी बनाई जाती है तो बहुत सारे लॉबीज़ जो भी यहाँ पर इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करते हैं उसके बेसिस पर बनाई जाती है। जैसे कि यहाँ पर एमएसपी सिस्टम को लीगल बनाने की बात की जा रही है। अब यहाँ पर जब भी इलेक्शंस आते हैं तो क्या करते हैं, हर पार्टी यहाँ पर अनाउंस कर देगी कि अगर हम आते हैं पावर में तो हम आपको जो आप फ्री इलेक्ट्रिसिटी देंगे, आपको लोन वेवर्स कर देंगे, जो फार्म लोन वेवर्स। तो इसकी वजह से बहुत गलत प्रेसिडेंट सेट हो रहा है और यहाँ पर जो एग्रीकल्चर डिस्ट्रेस में है वो इन्हीं सारी पॉलिसीज़ की वजह से है। तो this short sightedness results in sub optimal और even irrational policy choices which in due course harm the economy, environment and even farmers. अब जैसे कि हम मिनिमम सपोर्ट प्राइस का यहाँ पर इशू डिस्कस किया गया है, Legality of MSP means that no one is allowed to buy a crop below its MSP. तो यहाँ पर बात की जा रही है कि एमएसपी को यहाँ पर लीगल गारंटी बना देना चाहिए। अगर इस डिमांड को एक्सेप्ट कर दिया जाए, कर दिया गया तो इससे बड़ा डिजास्टर कुछ हो ही नहीं सकता। और ये एंटी फार्मर ही यहाँ पर हमें समझ आएगा कि एंटी फार्मर ही है in the long run. Reason is simple. अब रीज़न क्या है कि बेसिकली यहाँ पर मार्केट में जो डिमांड और सप्लाई है उसके बेसिस पे तो कम करेगा ही नहीं, ये तो यहाँ पर जो सेंट्रल गवर्नमेंट प्राइस तय कर दी कि उसके बेसिस पे कम करेगा। तो reason is simple, it ignores the basic logic, जो कि यहाँ पर प्राइस होने चाहिए यहाँ पर तय on the basis of demand and supply, जो कि ऐसा नहीं होगा। In the case of surplus, अगर सरप्लस होगा जो कि ज़्यादातर होता है हार्वेस्ट टाइम पे, तो प्राइस जो है वो फॉल हो जाते हैं to, to clear the market. अगर एमएसपी को उसके बाद भी मार्केट क्लियरिंग प्राइस से ज़्यादा रखा जाएगा तो कोई भी यहाँ पर प्राइवेट सेक्टर से तो खरीदेगा नहीं, कोई भी प्राइवेट सेक्टर से नहीं करेगी खरीदेगा, तो यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट को ही खरीदना पड़ेगा। और सेंट्रल गवर्नमेंट के पास अभी भी इतना ज़्यादा एफसीआई के गोडाउन में अनाज पड़ा हुआ है जो कि ख़राब हो रहा है, तो ऐसे में गवर्नमेंट कितना और अनाज खरीदती रहेगी। तो in that case the government will have to become the buyer of the last resort, else farmers will be left high and dry with no buyers for the produce. तो अगर यहाँ पर एमएसपी जो है मार्केट प्राइस से ज़्यादा रख दिया जाएगा तो कोई भी प्राइवेट ट्रेडर तो खरीदेगा नहीं, यहाँ पर खरीदना पड़ेगा गवर्नमेंट को। अगर गवर्नमेंट खरीदेगी तो एफसीआई के गोडाउन और ज़्यादा भरते जाएंगे। The issue is how much the government can buy. अब इशू ये है कि गवर्नमेंट कितना खरीद सकती है। अभी गवर्नमेंट बेसिकली राइस और यहाँ पर वीट को प्रोकर करती है अंडर द एमएसपी। वैसे एमएसपी तो तेईस क्रॉप्स पे, लेकिन अगर देखा जाए तो गवर्नमेंट बेसिकली यहाँ पर दो ही क्रॉप्स को प्रोकर करती है। अब कौन कौन सी क्रॉप्स के ऊपर एमएसपी वो भी हम देख लेते हैं। तो seven cereals, paddy, wheat, maize, bajra, sorghum, ragi and barley, पांच पल्सेस, तूर, मूंग, चना, उड़द एंड मसूर, seven oil seed, soybean, groundnut, rape seed, mustard, sesame, safflower, sunflower, niger seed और चार commercial crop, sugar cane, cotton, jute and copra. यहाँ पर जो शुगर केन है इसके ऊपर बेसिकली एफआरपी होता है, fair and remunerative price. The main procurement however happens largely for rice and wheat. अगर हम देखें तो मेन प्रोक्योरमेंट यहाँ पर राइस और वीट के लिए ही होता है और इसके बाद पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में इसका यूज़ किया जाता है। अब जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है उसमें राइस और वीट को बहुत ज़्यादा सब्सिडाइज किया गया, लगभग नब्बे percent of the economic cost जो गवर्नमेंट को पड़ती है उतना सब्सिडाइज कर दिया गया है। जो फूड सब्सिडी बिल अगर गवर्नमेंट का देखो तो तीस परसेंट टोटल जो टैक्स है सेंट्रल गवर्नमेंट का उसका तीस परसेंट का जो रेवेन्यू है वो यहाँ पर फूड सब्सिडी बिल्स में ही चला जाता है। तो पीडीएस को रिफॉर्म करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। यहाँ पर तीस परसेंट जो टैक्स है वो यहाँ पर सिर्फ पीडीएस में चला जा रहा है, तो जो कि यहाँ पर यूज़ हो सकता था कैपिटल एक्सपेंडिचर के लिए, जिससे इकॉनमी और ज़्यादा बूम होती, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है। It may also be remembered, जब यहाँ पर 1965 में एमएसपी रिजीम लाई गई थी वो इसीलिए लाई गई थी क्योंकि उस समय हमारे पास शिप टू माउथ सिचुएशन पे हम थे, हमारे पास बहुत कमी थी फूड ग्रेन्स की, तो ऐसे में हाई यील्डिंग वेराइटीज़ को फार्मर अडेप्ट करें, जिसके चलते यहाँ पर एमएसपी रिजीम लाई गई थी, लेकिन उसके बाद से वो आज तक चल रही है। But now with granaries overflowing, तो यहाँ पर एफसीआई का गोडाउन पूरी तरीके से ओवरफ्लो हो रहा है राइस और वीट से, तो there is need to rethink, तो यहाँ पर सोचने की ज़रूरत है इस प्रोक्योरमेंट पॉलिसी को। अगर देखा जाए तो 2020-21 में 60 मिलियन मैट्रिक टन यहाँ पर राइस को प्रोकर किया गया, 43 मिलियन मैट्रिक टन यहाँ पर वीट को प्रोकर किया गया by the food corporation of India, और नेफेड ने यहाँ पर लगभग पॉइंट सिक्स सिक्स मिलियन मैट्रिक टन पल्सेस को प्रोकर के। Even after procuring more than fifty percent of the marketed surplus of rice and wheat, अब यहाँ पर राइस और वीट को इतना ज़्यादा प्रोकर कर लिया गया, उसके बाद भी जो मार्केट प्राइसेस हैं वो एमएसपी से कम ही रहे। तो इससे हमें ये पता चल रहा है कि हमारे यहाँ कितना ज़्यादा राइस और वीट को यहाँ पर उगाया जा रहा है, जबकि इतने की ज़रूरत ही नहीं है। तो यहाँ पर फार्मर्स को डाइवर्सिफाई कराने की ज़रूरत है कि आपको यहाँ पर दूसरे क्रॉप्स के लिए डाइवर्सिफाई करने की ज़रूरत है। One of the reasons behind market prices hovering below MSP, अब एमएसपी से कम है उसके बाद भी मार्केट प्राइस जब इतना ज़्यादा गवर्नमेंट ने खरीद लिया, तो एक रीज़न तो उसका ये भी है जो पीडीएस है उससे बहुत ज़्यादा लीकेज होता है, बेसिकली यहाँ पर मार्केट में चला जाता है, जिसकी वजह से सप्लाई बढ़ जाती है और यहाँ पर जो प्राइसेस हैं वो फिर भी कम रहते हैं। अगर यहाँ पर सिर्फ दस परसेंट जो प्रोडक्शन है सारे क्रॉप्स के जो है प्रोडक्शन, उसमें सिर्फ अगर दस परसेंट पे ही जो गवर्नमेंट है वो एमएसपी पे खरीदने लग जाए तो लगभग five point four lakh crore cost इसकी आएगी एनुअली। तो it will cost the government about rupees five point four lakh crore annually to procure these MSP crops. अब यहाँ पर कुछ लोग बात करते हैं कि डेफिशिएंसी पेमेंट स्कीम होनी चाहिए कि यहाँ पर जितना फार्मर्स मार्केट में जितने रेट पे बेच पा रहे हो उतने में बेच दें और सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो एमएसपी रखा है उसके बीच का जो डिफरेंस हो वो यहाँ पर जो फार्मर का अकाउंट है उसके उसमें दे दिया जाए। तो one argument that it is floated in that instead of physical procurement one may use price deficiency payment, कि यहाँ पर जितना भी फार्मर को मार्केट में मिल रहा है उतने पे बेच दे और जो भी यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट ने एमएसपी तय कर रखा उसके बीच में जो भी डिफरेंस होगा उतना अमाउंट यहाँ पर फार्मर के अकाउंट में दे दिया जाए। लेकिन इसमें जो है इसको बहुत गलत तरीके से यूज़ किया जाता है, जैसे कि यहाँ पर मध्य प्रदेश के एग्जाम्पल दिया गया है। तो यहाँ पर सब लोग एक नेक्सस बना लेते हैं, जैसे कि ट्रेडर एक नेक्सस बना लेते हैं। तो but had to give up the very next season as traders gamed it widening the gap between the market prices. अब ये लोग फार्मर से बोल देते हैं ट्रेडर्स की हम यहाँ पर बहुत कम प्राइस पे ले लेते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट से तुम्हें जो प्राइस मिलेगा तुम्हें तो फिर यहाँ पर जो भी गैप है वो मिल जाएगा, तो वो गैप हम और तुम शेयर कर लेंगे। तो ऐसा देखने को मिला है। तो व्हाट्स द वे आउट, तो अब वे आउट क्या हो सकता है? तो it may be better to use an income policy on a per hectare basis to directly transfer money into farmers account. तो यहाँ पर बात की गई कि पर हेक्टेयर बेसिस पे फार्मर्स के अकाउंट में डायरेक्ट पैसा ट्रांसफर कर देना चाहिए, तो उसकी वजह से जो मार्केट डिस्टॉर्शंस होते हैं वो नहीं होंगे। तो without distorting markets through higher M S Ps और पी डी पीज़, तो इसकी वजह से जो फार्मर्स है वो यहाँ पर क्रॉप्स को लेकर डाइवर्सिफाई भी करेंगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। क्रॉप का डाइवर्सिफिकेशन होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब हम नेक्स्ट आर्टिकल डिस्कस करेंगे इंडियाज मिसाइल कैपेबिलिटी। अब यहाँ पर बात की गई कि इंडिया को हाइपरसोनिक मिसाइल टेक्नोलॉजी के ऊपर फोकस करना चाहिए, क्योंकि चाइना ने यहाँ पर अभी हाइपरसोनिक ग्लाइड व्हीकल का टेस्ट किया था, उसने अपने टारगेट को कुछ से मिस कर दिया था, लेकिन हाँ हाइपरसोनिक ग्लाइड व्हीकल जो उसका टेस्ट था मोस्टली वो सक्सेसफुल ही माना जाएगा। तो इंडिया को भी यहाँ पर हाइपरसोनिक मिसाइल टेक्नोलॉजी के ऊपर काम करने की ज़रूरत है। अगर हिस्ट्री देखें तो मिसाइल टेक्नोलॉजी के इंडिया में क्या रही है, तो मैसूर के जो रूलर थे हैदर अली, उन्होंने यहाँ पर आयरन केस रॉकेट्स अपने आर्मी में इंडक्ट किए थे। फिर जब यहाँ पर टीपू सुल्तान की डेथ हो गई थी उसके बाद भी लगभग five thousand rocket carrying troops थे मैसूर के पास। इंडिपेंडेंस के बाद हम देखें तो हमारे पास कोई इंडिजिनस मिसाइल कैपेबिलिटीज़ थी नहीं। फिर गवर्नमेंट ने स्पेशल वेपन डेवलपमेंट टीम बनाई 1958 में।
1972 में प्रोजेक्ट डेविल के अंडर हमने यहाँ पर सरफेस टू सरफेस मिसाइल को इनिशिएट किया, तो for the development of a medium range surface to surface missile was initiated. तो 1972 में हमने कुछ यहाँ पर मिसाइल को लेकर काम करना शुरू किया है। India is considered among the top few nations when it comes to designing and developing missiles indigenously. तो इंडिजिनस यहाँ पर कुछ ही कंट्रीज हैं जो कि मिसाइल्स को बना पाते हैं, तो इंडिया उसमें से एक है। भले हम यूएस, चाइना, रशिया से पीछे हैं, लेकिन हम, हमारे पास इंडिजिनस मिसाइल कैपेबिलिटीज़ हैं। अब हम देखें तो हमारे पास एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल कौन सी, तो नाग, जो कि हमारे पास एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है। जो नाग है वो फायर एंड फॉरगेट प्रिंसिपल के ऊपर काम करती है, तो fire and forget anti tank guided missile, और इसकी रेंज देखी जाए तो 20 किलोमीटर है। रिसेंटली हेली नेक की भी बात की गई है कि यहाँ पर हेलीकॉप्टर से इंडक्ट किया, हेलीकॉप्टर का यूज़ किया जाएगा नाग, नाग मिसाइल के लिए, लेकिन अभी इसका इंडक्शन नहीं हुआ, इसका इंडक्शन होगा 2022 में। इसके अलावा यहाँ पर stand off anti tank missile भी है। तो यहाँ पर आपको तीन पता चल गया, नाग, हेली नाग और यहाँ पर संत। आगे हम चलते हैं सरफेस टू एयर मिसाइल, तो आकाश है सरफेस टू एयर मिसाइल, तो the short range surface to air missile Akash has already been inducted in the army and the air force. फिर यहाँ पे एयर टू एयर कौन सी है, तो यहाँ पर अस्त्र एयर टू एयर है, तो Astra India beyond visual range air to air missile. Air to ground कौन सी है, तो Rudram a new generation anti radiation missile has cleared initial test and some more test will be conducted soon. उसके बाद इसको इंडक्ट कर दिया जाएगा। तो एयर टू ग्राउंड जो है यहाँ पर है रुद्रम। ब्रह्मोस, तो ब्रह्मोस यहाँ पे ज्वाइंटली डेवलप की गई थी रशिया के साथ, तो इंडिया और रशिया ने इसको ज्वाइंटली डेवलप किया है। इसकी अगर रेंज देखें तो 300 किलोमीटर से 500 किलोमीटर तक है, शॉर्ट रेंज है, रैमजेट पावर्ड है। अब which of India's missile testers are more important, तो हमारे लिए दो मिसाइल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक अग्नि और पृथ्वी, और ये दोनों ही यूज़ की जाती हैं स्ट्रैटेजिक फोर्सेस कमांड द्वारा। अब जो अग्नि है उसकी रेंज 5000 है, तो इसका मतलब ये है सिर्फ एक ही यही कंटेंडर है जो कि यहाँ पर इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल हो सकती है। तो अग्नि ही यहाँ पर कंटेंडर है for intercontinental ballistic missile, और पाँच हज़ार रेंज तक की मिसाइल बहुत ही कम कंट्रीज़ के पास है। पृथ्वी जो है short range surface to surface missile है और इसकी रेंज यहाँ पर 350 किलोमीटर रेंज है इसकी, तो ये आपको पता होना चाहिए। Prithvi surface to surface missile है, अग्नि इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल के लिए कंटेंडर है जिसकी रेंज यहाँ पर 5000 किलोमीटर तक जाती है। अब हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी को लेकर किया जाए तो इंडिया इसके ऊपर काम कर रहा है, लेकिन अभी तक इंडिया ने हाइपरसोनिक मिसाइल टेक्नोलॉजी नहीं बनाई है। डीआरडीओ ने यहाँ पर hypersonic technology demonstrated vehicle test किया था सितंबर 2020 में। अकॉर्डिंग टू सोर्सेज इंडिया ने अपना क्रायोजेनिक इंजन बना लिया है और 23 सेकंड की फ्लाइट यहाँ पर दिखाई भी थी। अब ज़रूरत है, जैसे कि चाइना ने यहाँ पर हाइपरसोनिक ग्लाइड व्हीकल कैपेसिटी को डेमोन्स्ट्रेट किया, हमें भी यहाँ पर हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी के ऊपर जल्दी से जल्दी काम करने की ज़रूरत है। बाकी पिनाका आपको पता होना चाहिए, पिनाका क्या है, रॉकेट सिस्टम, मैंने शायद किसी एग्जाम में देखा था पिनाका के ऊपर क्वेश्चन आया था, तो पिनाका रॉकेट सिस्टम इतना आपको पता होना चाहिए। तो इंडिया के, इंडिया के पास सिर्फ दो न्यूक्लियर मिसाइल्स है, वो है पृथ्वी और अग्नि, क्योंकि हम ब्रह्मोस को न्यूक्लियर मानते नहीं हैं, तो इंडिया के पास सिर्फ दो ही न्यूक्लियर मिसाइल्स है, पृथ्वी और Agni. But beyond those tactical nuclear weapons can be fired from some I F fighter jets और सम फ्रॉम आर्मी गन्स। तो आई होप आपको यहाँ पर समझ आ गया हो कि एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल कौन सी है, तो नाग, एयर टू एयर कौन सी है अस्त्रा, सरफेस टू एयर कौन सी है तो यहाँ पर, अ, आकाश। इसके अलावा यहाँ पर हमारे पास दो न्यूक्लियर मिसाइल्स भी हैं, पृथ्वी और अग्नि। और पृथ्वी और अग्नि वैसे भी बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि जो अग्नि है वो इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल के लिए हमारा बहुत इंपॉर्टेंट कंटेंडर है। पिनाका एक रॉकेट सिस्टम है। अब तमिलनाडु ने स्टेट सॉन्ग डिक्लेयर किया, ये मैंने आपको बताया था, तमिलनाडु ने एक स्टेट सॉन्ग डिक्लेयर कर दिया, तमिल थाई वजतु। अब ये इसीलिए डिक्लेयर किया क्योंकि यहाँ पर एक इशू था कि जब ये स्टेट सॉन्ग प्ले होगा जब बेसिकली प्रेयर सॉन्ग है जो कि यहाँ पर मदर तमिल के प्रेज में गाई जाती है, तो इस समय खड़ा होना है या नहीं होना है। तो Madurai bench of the Madras high court ने ये बोला था कि कोई भी स्टैट्यूटरी या एग्जीक्यूटिव ऑर्डर नहीं है कि ये कभी प्ले हो तो खड़ा होने की ज़रूरत है। अब बेसिकली इनका यही कहना है जो मद्रास हाई कोर्ट है, तो justice Swaminathan said a sanyasi primarily leads a life of piety when in prayer he is invariably found in a meditative posture. तो हो सकता है किसी के रिस्पेक्ट देने का तरीका ये हो कि वो मेडिटेशन में किसी चीज़ को रिस्पेक्ट दे रहा हो तो सब लोग खड़े हो गए तो रिस्पेक्ट नहीं देते हैं। तो since Tamil Thai Vazhuthu is a prayer song, a sanyasi is certainly justified in sitting in a state of meditation. लेकिन स्टेट का ये था कि सबको खड़ा होना जब हो, इसीलिए स्टेट ने इसको सॉन्ग डिक्लेयर कर दिया है। तो अगेन जब सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्शन दी थी कि सिनेमा हॉल्स में यहाँ पर नेशनल एंथम प्ले होगा and everyone is obliged to stand, लेकिन बाद में सुप्रीम कोर्ट ने अपने ऑर्डर को मॉडिफाई कर दिया, तो इसको बाद में ऑप्शनल और मैंडेटरी नहीं बनाए गए, ऑप्शनल इसको मैंडेटरी ज़रूरत नहीं है। तो Tamil Thai Vazhuthu is a song, the question is whether this is the only mode in which respect can be shown. तो ये तो नहीं है कि सिर्फ खड़े होकर ही आप रिस्पेक्ट दे सकते हो। When we celebrate pluralism and diversity insisting that there can be only one way of showing respect, तो इससे हिपोक्रेसी समझ आती है, क्योंकि हो सकता है कि किसी को मेडिटेटिव पोस्चर में यहाँ पर रिस्पेक्ट देना सही लगता है, तो सबके अपने अपने तरीके हो सकते हैं रिस्पेक्ट देने के लिए। तो बस आपको ये पता होना चाहिए तमिलनाडु का स्टेट सॉन्ग क्या है, तो तमिल थाई वाजुतु। अब ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्रीज़ की मीटिंग हुई थी इन इस्लामाबाद, तो यहाँ पर बात की गई कि ये लोग एक ट्रस्ट बनाएंगे अफगानिस्तान को हेल्प करने के लिए। तो meeting of foreign ministers from the Organisation of Islamic Cooperation agreed on Sunday to establish a humanitarian trust fund to address the growing economic crisis in Afghanistan. इसके अलावा इन्होंने ये बोला है जो भी यहाँ पर अफगानिस्तान के फंड्स यहाँ पर फ्रोज हो रखे हैं, यूएस की बैंक्स में फ्रोज हो रखे हैं, बाकी जगह जो फ्रोज हो रखे हैं उसको यहाँ पर रिलीज़ करने की ज़रूरत है। तो यहाँ पर बेसिकली यूएस के ऊपर ही तंज कसा गया, urging Washington to drop pre conditions to releasing funds and restarting Afghanistan banking system. आगे चलते हैं, यहाँ पर चिले में वोटिंग चल रही है, तो यहाँ पर दो प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट हैं, तो एक तो हैं गैब्रियल बॉरिक और दूसरे हैं एंटोनियो कास्ट। अब इससे पहले चिली में देखा गया था फ्री मार्केट पॉलिसीज़ थी, यहाँ पर बात की गई थी कि रिच कॉपर रिच कंट्री है यहाँ पर चिली, लेकिन बात की गई थी कि कैसे इकोनॉमिक स्टेबिलिटी लानी है। तो इससे पहले यहाँ पर बात की गई थी फ्री मार्केट पॉलिसीज़ की, लेकिन अब इनके वोटर्स का ये कहना है कि हमें जो यहाँ पर इतनी ज़्यादा इनइक्वालिटी हो गई तो इनइक्वालिटी को हमें एड्रेस करने की ज़रूरत है। तो इसकी वजह से यहाँ पर हो सकता है कि जो गैब्रियल बॉरिक हैं वो यहाँ पर पावर में आ जाएँ, क्योंकि इनकी बात यही है कि कैसे हमें इनइक्वालिटी को एड्रेस करने की ज़रूरत है। ये बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है। अब यहाँ पर वही डेटा प्रोटेक्शन बिल को लेकर है कि डेटा प्रोटेक्शन बिल में क्या क्या कमियाँ उसको कैसे ठीक करने की ज़रूरत है। Concern areas in panel panel report, parliamentary panel report, non personal info localisation needed. अब कंपनीज का यही कहना है कि नॉन पर्सनल इन्फो को नहीं यहाँ पर यूज़ करना किया जाना चाहिए, नॉन पर्सनल इन्फो जो है उसको यहाँ पर डेटा प्रोटेक्शन बिल में नहीं इंक्लूड किया जाना चाहिए, क्योंकि जो नॉन पर्सनल डेटा है उसका बेसिकली यूज़ ही इसीलिए किया जाता है मैक्सिमाइजेशन के लिए। अगर आप उसको भी यहाँ पर डेटा प्रोटेक्शन बिल में इंक्लूड कर लोगे तो डेटा से जो मैक्सिमाइजेशन हो सकता था वो नहीं हो पाएगा, और बाकी अगर लोकलाइजेशन नीड होगी तो बहुत ज़्यादा कॉस्ट आ जाएगी। तो यही सारी बातें यहाँ पर की गई थी।
बाकी ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है too small a player Apple seeks dismissal of apps. तो यहाँ पर एप्पल के regarding competition commission of India का एक केस चल रहा है, लेकिन एप्पल का ये कहना है कि ये कोई मोनोपोलिस्टिक प्रैक्टिस कर ही नहीं सकती क्योंकि इनका मार्केट शेयर इंडिया में बहुत ज़्यादा कम है। इंडिया में जो मार्केट शेयर यहाँ पर कैप्चर कर रखा है वो गूगल ने कर रखा है, तो 90 टू 95% यहाँ पर जो मार्केट शेयर है वो गूगल के पास है। तो ऐसे में एप्पल के ऊपर ये बोलना कि एप्पल यहाँ पर मोनोपोली करने की कोशिश कर रहा है, जो कॉम्पिटिशन को ख़त्म करने की कोशिश कर रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। बाकी इंडिया और ताइवान बातचीत करें आपस में कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हो सके। और इसके अलावा एक बात ये भी की गई है कि जो सेमीकंडक्टर चिप फैसिलिटी है वो यहाँ पर जो ताइवान की कंपनी है वो इंडिया में स्टैब्लिश करे। तो आई होप आपको आज का न्यूज़ को समझ आ गया। If you like the video then please like share and subscribe. Thank you and have a nice day.